हेलो बच्चों, स्वागत है सभी का Dhakad Navodaya Academy में। तो बच्चों अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, कमेंट में अगर आपको होमवर्क दिया जाता है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा उसका आंसर। ठीक है बच्चों, अध्याय तीन हमारा शुरू हो चुका है, पहला पार्ट है बच्चों। इसमें हम थोड़ा सा पार्ट के बारे में जानेंगे, उसके बाद इसी चैप्टर को मतलब इसके चैप्टर के सवाल करेंगे हम आगे। आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे दूँ बच्चों में कि अगर आप नवोदय की सीरियसली पढ़ाई करना चाहते हैं, जिसमें टेस्ट, मॉडल पेपर वगैरह सब आपको देने होते हैं, जबकि आपको सिलेक्शन करवाने में हेल्प करते हैं, तो आपको नीचे दिए गए एक लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके हमारा ऐप है जहाँ पर नवोदय एकेडमी मतलब Dhakad Navodaya Academy ऐप नाम से हमारा ऐप बना हुआ है, जिसमें धाकड़ बेंच लॉन्च कर रखी है हमने क्लास सिक्स के लिए, स्पेशल हिंदी मीडियम वालों के लिए, जहाँ पर आपको अच्छी तरीके से सिखाया जा रहा है, जिसमें मॉडल पेपर, टेस्ट सीरीज सब कुछ अवेलेबल होगा वहाँ पर। आगे उसके बारे में हम जानकारी दे देंगे आपको। चलिए शुरुआत करते हैं। पहले हम समझेंगे बच्चों क्या एक चीज़ होती है, भिन्न किसे कहते हैं, सबसे पहले हम समझेंगे। मान लीजिए एक पूरा पूरा सर्कल है यहाँ पर, ठीक है, पूरा एक सर्कल है जिसको एक पूर्ण भाग बोला जाता है, आपको पता है, ठीक है। अगर मैं इसके चार टुकड़े कर दूं, इसके मैं चार टुकड़े कर दूं, वो चारों को अलग अलग बांट दूं, तो हर चार के नीचे एक, हर चार के नीचे एक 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 हो जाएगा। मतलब क्या हो जाएगा, पूरा एक सर्कल बन जाएगा। यानी टोटल चार टुकड़े होंगे। अगर मैं उसको हर एक टुकड़े को अलग अलग बांटूं तो चार टुकड़े के इस प्रकार से बांट सकता हूँ मैं, ठीक है। ये भिन्न हो गया, इसका मतलब कि एक सर्कल के मैं अगर चार टुकड़े करूंगा तो सभी के नीचे चार लिखना पड़ेगा मुझे। अगर मैं दो ही टुकड़े करता, क्या करता मैं दो ही टुकड़े करता तो मैं उसको एक बटा दो ही लिखता। जितने टुकड़े हो सकते हैं वही भिन्न के नीचे हम लिखते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर मान लीजिए मैंने चार टुकड़े किए और तीन को मैंने जोड़ दिया आपस में, तो क्या हो गया, चार में से कितने जुड़ गए मेरे पास, तीन जुड़ गए, एक अकेला है यहाँ पर। इस प्रकार से भी समझ सकते हो। तो ये भिन्न होती हैं, भिन्नों को बटे के रूप में लिखा जाता है। अगर इस टुकड़े को पूरा जोड़ूंगा मैं तो वापस एक ही नंबर बनेगा, जो कि एक आपका यहाँ पर शामिल था, पूरा पूरा भाग वापस कंप्लीट हो जाएगा। आगे और जानकारी लेते हैं भिन्न के बारे में। देखिए भिन्न के प्रकार होते हैं कुछ अलग अलग, तो हमने तीन चार प्रकार रखे हैं आपके लिए जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला प्रकार है उचित भिन्न। उचित भिन्न किसे कहते हैं, नॉर्मली समझिएगा, वह भिन्न अंश, वह भिन्न जिसका अंश हर से सदैव छोटा होता है उचित भिन्न कहलाती है। ध्यान से समझना, उचित भिन्न किसे कहेंगे, वह भिन्न जिसका अंश, जिसका अंश, अब अंश किसे कहते हैं, अगर मान लो बटे में इस प्रकार से लिखा गया, मान लो ये संख्या लिखी गई है, तो ऊपर वाले को हम बोलेंगे अंश, क्या बोलेंगे, अंश बोलेंगे, और नीचे वाले के क्या बोलेंगे, हर। ठीक है, ये मायने आपको रखना है। ऊपर वाले को अंश बोलते हैं, नीचे वाले को हर बोला जाता है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो हर से सदैव छोटा होता है, कौन छोटा होता है, अंश छोटा होता है। समझिए एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे समझ लीजिए कि नीचे वाले सभी हर है, हर के ऊपर वाली जो संख्या यानी कि अंश सभी के सभी क्या है, छोटे हर से। उचित भिन्न किसे कहेंगे, जिसका हर बड़ा होगा ऊपर वाली संख्या से, यानी कि अंश से हमेशा हर बड़ा होता है। इसी प्रकार से अनुचित भिन्न में समझेंगे, वह भिन्न जिसका अंश सदैव हर से बड़ा होता है, मतलब इसमें सभी इसमें सभी संख्या ऊपर वाली छोटी हो जाएगी, इसमें सभी संख्या नीचे वाली छोटी हो जाएगी, मतलब इसमें हर छोटा होगा। अनुचित भिन्न में हर छोटा है होता है और उचित भिन्न में अंश बड़ा होता है, ठीक है। या फिर ये याद रख लीजिए कि इसमें हर बड़ा होता है, इसमें हर छोटा होता है, बस इतना आपको माइंड में रखना है, ठीक है। अब अगर एक ट्रिक लगाना चाहो कि देखिए एक और तरीका बताता हूँ मैं, यहाँ पे क्या लिखा है, उचित लिखा है, इसमें कितने शब्द होते हैं, तीन शब्द होते हैं। इसमें कितना लिखा है, अनुचित लिखा है, मतलब इसमें कितना चार अक्षर, एक दो तीन चार, एक दो तीन, एक दो तीन चार। अब आप ये ले लीजिए, यहाँ पर क्या लिखा है, अंश है, ऊपर वाले को अंश मानते हैं, अंश मतलब छोटी संख्या, इधर अंश मतलब बड़ी संख्या। उचित मतलब तीन नंबर, मतलब तीन नंबर छोटा होता है, चार नंबर छोटा होता है, तीन नंबर छोटा है मतलब अंश यहाँ पे छोटा रहेगा, ये बड़ा है चार, अनुचित के उचित के मुकाबले अनुचित बड़ा है तो यहाँ पर अंश बड़ा रहेगा। इस प्रकार से भी आप इसको माइंड में रख सकते हैं। चलिए अगला आता है इकाई अंक, है ना, इकाई अंक समझेंगे। वह भिन्न जिसका अंश एक होता है सदैव, मतलब अंश हमेशा क्या रहेगा, एक रहेगा, नीचे चाहे कुछ भी आ जाए, ऊपर अगर एक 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 रहता है वो इकाई भिन्न कहलाती है, तो बहुत सिंपल था, ठीक है। चौथा देखिए किस प्रकार समझेंगे, मिश्रित भिन्न किसे कहते हैं। मिश्रित भिन्न सिंपल सी बात है, आगे एक पूर्ण संख्या मिलेगी आपको और एक आगे में अधूरी यानी कि भिन्न संख्या मिलेगी, इस प्रकार से इसको बोलते हैं मिश्रित भिन्न, ठीक है। ये मिश्रित भिन्न होती है, ठीक है। वह भिन्न जो एक पूर्णांक तथा एक भिन्न, मतलब ये पूर्णांक संख्या पूरी और एक भिन्न संख्या लेके चलती है, इस प्रकार इसको पढ़ते कैसे हैं, चार सहित दो बटा तीन, इसको बोलते हैं पूर्णांक संख्या, इसको बोलते हैं भिन्न संख्या, ठीक है। एक और भिन्न होती है बच्चों, जटिल भिन्न। जटिल भिन्न में क्या होता है, देखिए यदि किसी भिन्न का अंश या हर या दोनों भिन्न के रूप में हो, देखिए भिन्न में भिन्न आ रही कि नहीं आ रही, इस प्रकार से भिन्न के अंदर भिन्न छुपी है, यानी बटे में एक तो ऊपर वाली भिन्न देखो सात बटा आठ एक भिन्न हो गई, वो नीचे हो गई ग्यारह बटा पाँच एक भिन्न हो गई, फिर भी आपस में बटे में आ गए, देखिए वो होती है जटिल भिन्न, ठीक है। इस प्रकार से आपको समझना है। चलिए अब हम शुरू करते हैं। उसके पहले आपको मैं बता दूं हमारी बैच के बारे में बच्चों, Dhakad Navodaya Academy करके बैच रहेगी, ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर रहेंगे बच्चों, सीरियसली बता रहा हूँ, अगर आप कम पैसों में अच्छा शिक्षा प्राप्त करके सिलेक्शन पाना चाहते हो, आपकी उम्मीद ज़ाया नहीं जाएगी, आप बस मेहनत करोगे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। Dhakad Navodaya Academy बच्चों चैनल का नाम भी है और हमारे ऐप का नाम भी प्ले स्टोर पर जाके आप डाउनलोड कीजिए। ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो जानकारी के लिए। और आपको सब कुछ यहाँ पे मैंने डिटेल में लिख दिया है। एक अप्रैल से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है बच्चों, अभी हम लाइव भी शुरू करेंगे बच्चों, तो अब जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आप पीछे रह जाओगे तो मज़ा नहीं आएगा, बच्चे आगे निकल जाएंगे। बहुत जने अप्रैल से शुरू हो जाते हैं जो पढ़ने वाले रहते हैं।
आप फॉर्म का वेट करोगे, ये वेट करोगे, उसमें तो बहुत पीछे रह जाओगे। इसलिए आपको निवेदन है कि बाद में भी बच्चे ज्वाइन करते हैं लेकिन वो बहुत पीछे हो जाते हैं, उसको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता है। तो आपको सारी सुविधाएं आपको प्रॉपर तरीके से मिलने वाली बहुत अच्छे से ये हमने लिखी, इससे ज़्यादा ही आपको मिल जाएगा जहाँ तक मुझे लग रहा है, क्योंकि मैं आपको देने वाला हूँ बहुत ज़्यादा। ऑल सब्जेक्ट मैं खुद पढ़ाता हूँ, यहाँ पर मैंने लिखा है ऑल सब्जेक्ट मैं खुद पढ़ाता हूँ। मेरा नाम धाकड़ सर के नाम से आप जान सकते हो, ये नंबर आप धाकड़ सर के से सेव कर सकते हो, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट को हम डीपली पढ़ेंगे बच्चों अच्छे से। और एक प्रश्न आपको पता है एक दशमलव दो पाँच का होता है, तो गणित जो रहता है मेन यहाँ पे हाईलाइट है आपके लिए। मैथमेटिक्स को हम जोड़ देते हैं पूरी तरीके से, जिसमें हर एक चीज़ आपको क्लियर करेंगे, हंड्रेड परसेंट सिलेबस कराएंगे। अभी सिलेबस डिस्क्राइब नहीं किया उन्होंने, बताया नहीं है, लेकिन हम अभी जो चल रहे हैं वो पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। हालांकि हम सारे सब्जेक्ट सारे अभी लेके चलेंगे चैप्टर, जब सिलेबस आ जाएगा तो हम प्रोक्ट मतलब पर्टिकुलर जो वही सब्जेक्ट लेके चलेंगे, वही सिलेबस लेके चलेंगे जो वो उन्होंने हमको बताया प्रोस्पेक्ट के अंदर वो डाल देते हैं, वही वाले हम लेके चलेंगे। तो अभी तो शुरुआत कर रहे हैं बच्चों। ये हमारी प्राइस है, देख लीजिए एक हज़ार निन्यानवे रुपये मात्र है बच्चों। सिलेक्शन चाहते हो तो इतना पैसा जो कि आपको पता है साल भर में अगर आप नॉर्मली खर्चा करते हो कि खाने पीने या फिर टॉफ़ी वॉफ़ी के लिए, उतने खर्चे में आपको शिक्षा मिल जाएगी जिसमें सिलेक्शन की चांस बढ़ जाएंगे। तो आपसे निवेदन है फटाफट से ज्वाइन करें, कॉन्टैक्ट नंबर पे आइए, सीधे जानकारी लीजिए और फटाक से ज्वाइन कीजिए, वेट मत कीजिए। चलिए शुरू करते हैं बच्चों, पहले सवाल पे आते हैं। पहला सवाल क्या बोल रहा है? पहला सवाल बोल रहा है एक सही तीन बटा सात जो कि मिश्रित भिन्न के रूप में है, ये भी मिश्रित भिन्न है, इसने बोला गुणनफल ज्ञात कीजिए। देखिए सवाल क्या है, एक सही तीन बटा सात, गुणनफल का मतलब होता है गुणा लगा दो, दो सहित एक बटा तीन, ठीक है। अब इस सवाल को करेंगे कैसे, जैसे जो भी मिश्रित भिन्न होती है ना, इसको हम नॉर्मली पहले चेंज कर सकते हैं। किस प्रकार से, इन दोनों के बीच में गुणा होता है, जो आंसर आता है उसमें ये जोड़ देते हैं, इन दोनों के बीच में जो गुणा होगा ऊपर वाले में जोड़ देते हैं, सिंपल। सात का गुणा एक में करेंगे, सात एक कम सात, सात में तीन जोड़ेंगे तो दस, दस के बटे में क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। वापस बटे वाली संख्या वापस लिखते हैं, गुणा लगाएंगे, तीन दूनी छः और एक सात, तो सात के बटे में क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा बच्चों। अब यहाँ पर एक और चीज़ आपको समझनी चाहिए कि यहाँ पर हमको ये स्पष्ट दिख रहा है, देखिए कि नीचे नीचे गुणा होता है, ध्यान रखिए जब गुणा का निशान आता है बीच में नीचे नीचे गुणा होता है और ऊपर ऊपर गुणा होता है, लेकिन क्रॉस में हमेशा भाग होता है। तो सात से सात ही एक बार में कट गया, बाकी नहीं कट रहा है इधर दस और तीन, तो दस एक कम दस हो जाएगा, नीचे तीन एक कम तीन हो जाएगा। कि अब ऑप्शन में है, ये ऑप्शन में नहीं है, तो इसको हम इस प्रकार से सही में वापस चेंज कर देंगे। कैसे चेंज करेंगे वो भी देख लीजिए। दस के भाग देंगे हम सीधे, तीन तिया नौ होता है बच्चों, कितना बचा, एक बचा। तो जो एक बचता है ना बच्चों, यहाँ पे डंडा मारो इसके आगे, जो तीन से हम भाग दे तो नीचे वाली संख्या हमेशा नीचे रहती है, जिससे भाग दे तो नीचे रहता है, जो बचा उसको ऊपर लिख दो। ये हमारा आंसर हो जाएगा तीन सहित तीन सहित एक बटा तीन बच्चों, ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर करेक्ट होगा बच्चों। इसी प्रकार से बच्चों हम और डिटेल में पढ़ाते हैं, आपसे निवेदन है कि एक बार जोड़ के देखिए, आपको मजा आ जाएगा। चलिए अगला सवाल है, यदि किसी राशि का दो तिहाई 180 के एक तिहाई के बराबर है, 180 के एक तिहाई के बराबर है, तो वह राशि क्या है? सिंपल समझो, समझो, बहुत ही सिंपल सवाल है बच्चों। देखो सवाल क्या बोल रहा है, इस पर तौर पे समझना है। एक बोल रहा है यदि किसी राशि का दो तिहाई, मतलब अगर मान लो कोई सी राशि मुझे नहीं पता वो एक्स वैक्स जो भी होगी, उसका दो तिहाई किसके बराबर है, अस्सी के बराबर है। समझिएगा ध्यान से, एक सौ अस्सी के बराबर है। कितने, एक सौ अस्सी के बराबर है। मतलब ये समझ रहे कि कोई एक, एक डिब्बा है, मान लीजिए एक डिब्बा है, डिब्बे में कितने टोटल टुकड़े, कितने, तीन लिखा है, मतलब तीन टुकड़े हैं, ठीक है। उसमें से दो टुकड़े को अगर मैं मिला दूँ तो एक सौ अस्सी बन जाएगा। ऊपर उसने बोला ना कि दो, दो बटा तीन मतलब दो टुकड़े एक सौ अस्सी के बराबर है, यानी एक में नब्बे आएगा, दूसरे में भी नब्बे आएगा। जब दोनों नब्बे हैं तो तीसरा टुकड़ा बचा इसमें भी क्या आएगा, नब्बे आएगा। मतलब टोटल कितना हो जाएगा हमारे पास, अगर मैं तीन तीनों को ले लूँ शामिल तो कितना हो जाएगा, दो सौ साठ हो जाएगा ना, दो सौ साठ नहीं, नौ नौ अट्ठानवे नौ सत्ताईस, दो सौ सत्तर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो सौ सत्तर यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। दो सौ सत्तर यहाँ पर हमारे सामने आ रहा है फिलहाल में। तो अब दो सौ सत्तर क्या आया है, टोटल आया। मैंने क्या निकाला, वो संख्या दो सौ सत्तर है, मैंने क्या निकाली, वो संख्या निकाली। जैसे मैंने माना कि माना वह संख्या एक्स है, अगर एक्स का मैं दो तिहाई निकालूं, मतलब मैंने क्या निकाला था, दो सौ सत्तर निकाला हुआ। दो सौ सत्तर का दो तिहाई क्या होगा बच्चों, तीन एक कम तीन, तीन नौ सत्ताईस, नब्बे, नौ दूनी अट्ठारह, और ये जीरो का जीरो, एक सौ अस्सी हुआ कि नहीं हुआ, दो बटा तीन मतलब वो संख्या क्या हुई, दो सौ सत्तर हुई है। अब दो सौ सत्तर का एक, एक बटा तीन निकाल लेते हैं, मतलब उसने क्या बोला, एक तिहाई निकालना है, तो दो सौ सत्तर का एक तिहाई निकाल लेते हैं, कितना होगा, तीन एक कम तीन, तीन तीन नौ, जीरो का जीरो, नब्बे एक कम नब्बे। देखिए बच्चों उसने क्या बोला था, यदि किसी राशि का दो तिहाई एक सौ अस्सी के एक तिहाई के बराबर है, दो तिहाई एक तिहाई के बराबर है, ठीक है। हाँ तो भाई सिंपल सी बात है ना कि यदि किसी राशि का दो तिहाई एक सौ अस्सी के एक तिहाई के बराबर है तो वह राशि क्या होगी, एक तिहाई के बराबर है यहाँ पर, है ना। तो एक तिहाई उसका क्या होगा, उसका होगा दो तिहाई तो हमने निकाल दिया, एक तिहाई के बराबर, ठीक है। अब उसका एक तिहाई क्या होगा बच्चों, दो तिहाई एक सौ अस्सी के एक तिहाई के बराबर है तो वह राशि क्या होगी, ठीक है, तो वह राशि क्या होगी बच्चों, ठीक है बच्चों, इसका आंसर क्या होगा, नब्बे। क्या होगा आंसर इसका, नब्बे। एक तिहाई क्या हो जाएगा बच्चों उसका, नब्बे हो जाएगा। सिंपल, चलिए बहुत ही सिंपल था, यहाँ पे आपको क्लियर समझ में आया। टोटल क्या था, दो बटा तीन मतलब क्या हुआ, एक सौ अस्सी के बराबर है, तो अगर मैं इसको तीन बटा तीन करूँ यानी कि पूरी संख्या निकालो तो दो सौ सत्तर हो गई, वो दो सौ सत्तर का उसने एक बटा तीन निकालना, दो सौ सत्तर एक बटा तीन क्या होता है, नब्बे होता है बच्चों। यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, नब्बे। चलिए अगला सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या आरोही क्रम में है? तो आरोही क्रम किसे कहते हैं बच्चों? अगर आप हमारी बेस लेते हो तो आरोही क्रम के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा रखा है। आरोही क्रम किसे कहते हैं बच्चों? आरोही क्रम यानी कि छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर जाना। जैसे चार के बाद क्या आएगा, सात आ जाएगा, दस आ जाएगा, तेरह आ जाएगा, मतलब बढ़ते क्रम में जाना है ना। तो बढ़ते क्रम में हमको पता करना है कि भाई बढ़ते क्रम में निकला तो है, अब बढ़ते क्रम में पहचानेंगे कैसे इनमें से? तो देखो सिंपल तरीके से मैं आपको बता दूं, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई जब सेम संख्या वो ऊपर, ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई भी संख्या मैं यहाँ पे ले लेता हूँ तेरह, एक कोई सा भी ऑप्शन ले लेता हूँ, पहला ऑप्शन, पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे रख लेते हैं अपन, है ना, ये पहला वाला ऑप्शन मैंने यहाँ पर रख लिया, ठीक है, तो ये पहला वाला ऑप्शन मैंने रखा यहाँ पर। तो आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ, जब जो संख्या ऊपर अगर सेम आ जाती है, ठीक है, ऊपर अगर सेम आ जाती है तो जो असल में जो सबसे बड़ा दिख रहा होता है ना वो सबसे छोटा कहलाता है, ठीक है, मतलब जो सबसे बड़ा दिख रहा है नीचे नीचे देखना है, ऊपर तो सभी सेम है, जो सबसे बड़ा दिखता है ना वो सबसे छोटा होता है। तो सबसे पहले नंबर पे कौन सबसे छोटा रखेंगे, फिर ये वाला आ जाएगा दूसरे नंबर पे, फिर ये आ जाएगा तीसरे नंबर पे, और सबसे बड़ा ये होगा। चाहे तो आप भाग दे के भी देख सकते हो आपस में, ठीक है, आप भाग दे के देखोगे तो इसका आंसर सबसे छोटा आएगा, है ना। चलिए तो क्या हो जाएगा, आरोही क्रम मतलब क्या, पहले नंबर पे तेरह बटे पैंतीस होना चाहिए, तो तेरह बटे पैंतीस ये रह गया, फिर तेरह बटे अट्ठाईस, तेरह बटे बाईस और तेरह बटे उन्नीस, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो गया, आरोही क्रम हो गया। अगर अवरोही होता तो यही जो लिखा है वही हमारा आंसर होता, ठीक है, लेकिन आरोही पूछा तो बड़े से छोटे की, छोटे से बड़े की ओर जाते हैं ना, बड़ी संख्या की ओर जाते हैं, तो ये सबसे छोटा है, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा। ध्यान रखिएगा नीचे अगर ऊपर अगर सभी सेम हो, नीचे जब अलग अलग हो तो जो सबसे बड़ा दिख रहा होता है वो सबसे छोटा होता है, और जो छोटा दिख रहा होता है वो सबसे बड़ा होता है, ध्यान रखिएगा इन चीज़ों का। चलिए अगला सवाल है बच्चों, पाँच बटे सात भागित दो बटा सात, पाँच बटा सात भागित दो बटा सात। बच्चों जब भी भाग आता है बीच में तो आपको कुछ भी नहीं करना है, ऐसे सवाल आपको बीच में गुणा लगाना है और संख्या को पलट देना है। तो आपको पता है यहाँ पर भाग, भाग का सीन क्या होता है। अब आपस जो क्रॉस होते हैं वो भाग में होते हैं, तो सात से सात कट गया, बचा क्या पाँच के बटे में दो। दिख रहा ऑप्शन आपको पाँच के बटे में दो, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। बच्चों क्लियर दिख रहा है आपको, क्लियर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? चलिए सबको क्लियर दिख रहा है मेरे ख्याल से, चलो ठीक है, क्लियर दिख रहा है, है ना। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, पाँच के बटे में दो। चलिए अगला सवाल है हमारा, एक दशमलव दो पाँच को एक दशमलव दो पाँच के तुल्य भिन्न है बताना है। एक दशमलव दो पाँच के तुल्य भिन्न क्या है बताना है। तो बच्चों ये दो ऑप्शन तो हो गए गलत। इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या है कि दशमलव के उधर की संख्या ऐसी कैसी ही रहती है, मतलब ये तो पूर्ण संख्या हो गई, हम अभी मैंने आपको बताया इसको पूर्ण संख्या बोलते हैं, इधर वाली संख्या को भिन्न संख्या नहीं दशमलव संख्या बोलते हैं, दशमलव संख्या को भिन्न में हम लिख सकते हैं। तो कुछ भी नहीं करना है, एक को आगे आगे से कैसे रखना है, बस आपको छोड़ दो ऊपर, बस पच्चीस पकड़ो, पच्चीस कितने दशमलव के बाद यहाँ पे संख्या कितनी संख्या है, दो संख्या है, तो इसके नीचे सौ लग जाएगा। सौ क्यों लग जाएगा? क्योंकि हर संख्या के नीचे एक होता है, हर संख्या के नीचे एक होता है, लेकिन दशमलव बाद जितनी संख्या होती है उतने जीरो हम लगा देते हैं। तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौक होता है सौ, यानी एक तो आगे रहेगा रहेगा बट साथ में एक सहित एक बटा चार बन जाएगा, एक बटा चार इसके साथ जुड़ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर परफेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर परफेक्ट होने वाला है हमारा। चलिए अगला सवाल है, दो संख्याओं का गुणनफल पाँच बटा चार है, यदि एक संख्या पाँच बटा छः हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। बच्चों सिंपल से बात कीजिए, जैसे वो बोल रहा है कि दो संख्या का गुणा करने पर मुझे मिलेगा पाँच के बटे में चार, ये उसने बोला बोला ना दो संख्याओं का गुणा करने पर, यदि उसमें से एक संख्या मान लेते हैं, मैंने एक तो मुझे नहीं पता, एक संख्या मुझे पता है पाँच बटा छः उसने दे रखी है, एक संख्या पाँच बटा छः हो तो दूसरी संख्या हमको निकालनी है। तो बच्चों सिंपल सी बात है, इस सवाल को करने का तरीका बहुत सिंपल होता है। आपको ये समझ में आएगा कि दो संख्या को गुणा करने पर ये मिलता है, उसमें से एक संख्या उसने दे रखी थी ये वाली, इन दोनों को गुणा करो तो ये बनना चाहिए। अब सिंपल सी बात ये समझना है बच्चों आपको कि जब यहाँ पर हम बराबर के उधर भेजेंगे इस संख्या को, यहाँ पे गुणा लगा हुआ है तो गुणे का मतलब क्या होता है, संख्या को उधर भेजेंगे तो वो पलट जाती है। यहाँ पे वो तो किसमें रहेगी, इसमें तो गुणे में रहेगी वो, ठीक है, इसमें इधर तो वो गुणे में रहेगी, लेकिन उधर जाएगी तो वो पलट जाएगी। छः और नीचे आ जाएगा पाँच, ठीक है, छः और नीचे आ जाएगा पाँच। सिंपल बात आई समझ में। संख्या को बराबर के उधर भेजते हैं, अगर ये गुणा होता तो उधर भी गुणे में रहेगी पर संख्या पलट जाती है, ध्यान रखिएगा। अब क्या होगा इसमें, बस सिंपल तरीके से देखिए, पाँच से पाँच क्या हो रहा है, कट रहा है, बचा क्या हमारे पास, ऊपर छः बचा नीचे चार बचा, ये कट रहा है आपस में, दो दूनी चार, दो तीन छः, मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा तीन बटे में दो। हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब ये सवाल है बच्चों, ये आपको करना है, ये होमवर्क है आपके लिए। ये क्या है आपके लिए होमवर्क है, मैं आपको एक बार समझाता हूँ थोड़ा सा, ठीक है बच्चों। अब इसमें कुछ भी नहीं करना बच्चों, देखो ये आपस में कट रहा है, पहले तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना है, जो चीज़ कट पा रही उसको काट दो, छः कम छः, छः तीन अट्ठारह, उसको इस प्रकार से लिख लो वापिस, छोटा हो जाएगा थोड़ा, ठीक है, इस प्रकार से आपको कर लेना पहले तो। फिर नीचे वाले का एलसीएम निकाल के सोल्व करना है, एलसीएम निकालना है, उसके बाद सॉल्यूशन होगा। तो आपको ट्राई करना है, अगले वीडियो में मैं इस सवाल को लूँगा नेक्स्ट पार्ट टू के अंदर और आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। बस बच्चों आपसे निवेदन है कि हो सके तो हमारी बैच को लीजिए और मज़े से पढ़िए, ठीक है बच्चों। ये हाईलाइट कर रहा हूँ मैं आपके लिए, स्पेशल बोल रहा हूँ बच्चों में कि अगर आप जुड़ते हो तो जहाँ मैं इतना समझा नहीं पाता हूँ जितना वहाँ पर हम पढ़ते हैं, ठीक है। पूरी पूरी जो बैच की सुविधा है बच्चों आपको मैं बता देता हूँ एक बार और, ठीक है। ये मोबाइल नंबर आप नोट डाउन करना चाहो तो इधर से आप कर लीजिएगा, इसको पलटा देता हूँ, ठीक है।
यहाँ पे मोबाइल नंबर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। ये हर एक चीज़ आपको मैं डिटेल में बता देता हूँ। देखिए बच्चों, आपको पता है कि बच्चों 2025 के लिए हम तैयारी कर रहे हैं, स्पेशल 2025 के लिए। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि 2025 में आपको सिलेक्शन पाना है बच्चों, ये हमारी बैच है Dhakad Navodaya Academy के ऊपर आपको धाकड़ बैच मिल जाएगी। नवोदय चयन परीक्षा 2006 मतलब कक्षा 6 के लिए 2025 की बात हो रही है यहाँ पर, इसको आपको ज्वाइन करना चाहिए बच्चों, क्योंकि इसमें मिलने वाली जो सुविधा है वो हर कहीं पर नहीं मिलने वाली है और हम पूरा प्रयास करेंगे आपको सिलेक्शन। देखो स्टार्ट तो कब की हो चुकी है, एक अप्रैल को, लेकिन अभी सिलेबस ज़्यादा कवर नहीं किया है हमने, आराम से चल रहे हैं समझाते हुए डिटेल में, इसलिए आपसे निवेदन है कि अभी जुड़ जाइए, ठीक है। सारे सब्जेक्ट में ही पढ़ाता हूँ, देखिए अच्छे से समझाता हूँ, क्योंकि मुझे 5 सालों का एक्सपीरियंस है पूरी तरीके से। और बच्चों आपसे निवेदन है कि देखिए जुड़े हुए तो आपको फ़ायदा होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सारी सारी सुविधाएं बच्चों आपको मिलती रहेगी, ठीक है। इसके अलावा भी आपको ज़्यादा चीज़ें मिल जाएगी। फीस देखिए मात्र इतनी है, ठीक है बच्चों। और ये लोगो है हमारे ऐप का, ठीक है। एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे आप डाउनलोड करके आप फटाफट से ज्वाइन कर सकते हो बच्चों। धन्यवाद बच्चों।